हे दोस्तों, जोस्तों कर आप एक पाउरफुल गेमिंग लेने की सोच रहे हैं और आप कन्फ्यूज हैं Acer Aspire 7 में और Asus Fivobook गेमिंग में तो आज हम इन दोनों ही laptop को करने वाल है detail, comparison और दिखने इन दोनों में से कौन सा laptop बहतर लेने वाल है आपके लिए ये दोनों ही laptop दोस्तों काफी ज़दा पाउरफुल और काफी अच्छी कासी specs के सांद आते हैं और काफी compete करते हैं 50-60,000 वाली segment को और इस वीडियो को देखन Acer की तरब से Acer Aspire 7 और दूसरे laptop अच्छे laptop बात करें specs की, Acer Aspire 7 में आपको बिलता है i5 का 9th generation का processor और वही अच्छे बात करें आपको देखने को मिलता है अब बात करें दिस्पले की तो आपको Acer Aspire 7 में देखने को मिलता है 15.6 inches का Full HD IPS पैनल और 60 Hz का refresh rate के साथ और वही असूस वीडियो वो गेमिंग में भी आपको 15.6 inches का Full HD IPS पैनल मिलता है और साथ आपको 60 Hz का refresh rate के साथ डिस्पले भी देखने को मिलने वाले है और जो इन दोनों के डिस्पले में डिफ्रेंस है जो आपको Acer Aspire अपको एंटी ग RAM की तो आपको Acer Aspire 7 में देखने को मिलती है जो तो 8GB की DDR5 RAM और वहीं आपको Asus Vue Book Gaming में आपको देखने को मिलती है 8GB की RAM प्लस आपको 32GB की Optane Memory देखने को मिलने वाले है मतलब आपको थोड़ा RAM में एज देखने को मिलने वाल है Asus Vue Book Gaming में बाकि बात करें storage की तो आपको A Acer Aspire 7 में देखने को मिलती है 512GB की NVMe SSD और बात करेंगर Asus में तो आपको वहाँ भी आपको पांको 5012GB की NVMe SSD देखने को मिलती है मतलब दोरे जगे आपको SSD स्वी मीदेखने को मिलती है लेकिन जो आपको difference देखने को मिलने वाला है जो आपको Asus है इसमें आपको SATA Slot अब हम बात करने वाले हैं दूस्तों बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट जो है दूस्तों जीप्यू बात करें जीप्यू की तो आपको एसर एसपार 7 में देखने को मिलता है NVIDIA की तरफ से NVIDIA का GTX 6050 का 4GB का DDR6 GPU और वहीं आपको गेमिंग में आपको देखने को मिलता है NVIDIA की तरफ से NVIDIA का 1050 का 4GB का DDR5 GPU तो अगर आप comparison करेंगे दोनों के GPU के तो simply winner होने वाला है Acer Aspire 7 क्योंकि इसमें आपको देखने को मिलने वाला है NVIDIA की तरफ से NVIDIA का GTX 6050 का ग्राफिक कार्ड जो काफी एक powerful ग्राफिक कार्ड है तो अगर आप light gaming करते हैं या अगर आपका video related काम है और जाद आपका GPU से काम नहीं है तो आप इस laptop को भी consider कर सकते हैं अब बात करें दोस्तों webcam की तो आपको Acer Aspire 7 में वही 720 का HD webcam देखने को मिलता है और वहीं VivoBook gaming में भी आपको HD 720 का webcam देखने को मिलने वाला है मतलब आप कह सकते हैं कि दोनों में camera आपका similar है और बात कर लेते हैं दोस्तों पोर्स की तो आपको Acer Aspire 7 और Asus Vivo Gaming में similar ports देखने को मिलता है हैं लेकिन जो difference में आपको Acer में आपको 2.0 कर एक पोर्ट देखने को मिलता है लेकिन आपको अइग पोर्स देखने को मिलता है वह है SD card reader मतलब है आपको Sikycard reader भी देखने को मिलने वाला है अब बात करने कि दोनों में Wi-Fi 6 का कार्ड देखने को मिलना है लेकिन दूसर जो जो डिफ्रेंस है वो है Bluetooth में आपको इस सब्सक्राइब 7 में देखने को मिलने माला है Bluetooth 4.1 और वहीं आपको असुस व्यूबुक गेमिंग में देखने को मिलने माला है Bluetooth 5.0 तो आपके सकने कि ए अशुस थ्यूबुक एवार देखने को मिलने माला है और वहीं आपको असुस व्यूबुक देखने को मिलने माला है अब बात करें दूस्तों प्राइज की तो दूनों ही लेप्टाप सेम प्राइज में आते हैं Flipkart के उपार लेकिन chain में लेप्टाप लिंग गे तो olv 1000 तक का आराम से मिल जाएगा Flipkart के उपपर, बाकि अगर आप Big Billion State तक वेट कर सकते हैं, तो आप वेट कर लिजिए उसमें आपको और Bumper Discount देखने को मिलने वाला है, इन दोनों ही Laptop के उपपर अब बात करें विनर की, तो दोस्तों दोनों ही Laptop आपको Light Gaming करनी है, और आप ट्रावलिंग ज़्यादा करते हैं, तो आप Asus Vue Book के उड़ जा सकते हैं, दोनों ही Laptop अच्छे हैं, डिपेंड करता है यूजर पर, बागि दूस्तों यह था comparison Acer Aspire 7 2020 का, और साथ में Asus Vue Book Gaming का, दोनों ही काफ़ अच्छे Laptop Windows आप कोई भी ले सकते हैं, और अगर दूस्तों आपको यह वीडियो पसंद आया है, तो दूस्तों लाइक जुरू कर देज़ेगा, और अगर आप चैनल पर अभी तक नए है, तो दूस्तों सब्सक्राइब भी जूरू कर देज़ेगा, क्योंकि रोजानाम इसी दिकेस मे Tech और Tips and Tricks के वीडियो ले के आते हैं, और आपको पूरा पूरा वीडियो देखने के लिए दूस्तों फिर से बहुत बहुत धन्यवाद,